अजीत वेब टीवी वलनों देश अते दुनिया दे दश्कांदा स्वागत दोस्तों तुसी जान देओं असी अपने वकवक प्रोग्रामां दे तहत वकवक खेतरां दियां सिर्कड शिक्षीतां दे नाल मुलाकात कर देयां उननों थाड़े रूबरू कर दे रहनें ते अज सादे ली बड़ा मान मता मौका है के सादे गवांडी मुलक पाकस्तान तो सिख्या दे खेतर नालसबंदत एड़ूकेशन दे खेतर दे नालसबंदत सिर्कड शिक्षीतां सादे स्टूडियो दे विच अचेचे तारते पहुंचियां ने असी थानू उनना दे रूबरू क करांगे उनना तो पाकस्तान दे विच सिख्या दी की सिथी है दे बारे जानकारी हासल करांगे ते सब तो पहला उनना दे नाल मैथा दी जान पहस्टांद करवादे हैं मेरे बिलकुल नाल बैठे ने Dr. Mohamed Aslam University of Health Sciences Lahore दे वाइस चांसलर ने ते सिथे तोर दे मेडिकल सिख् लाहूर दे वाइस चांसलर ने ते उनना दा अपना खेतर जड़ा है वो अंजिनिंग है उनना दे नाल बैठे ने Dr. आबिदा तहरीन तहराणी दीन ने फकल्टी आफ सोशल सेंसे जिनिएस्टी आफ सिंदे तो सर असी अजीद वैब टीवी वलनों ता दा स्टूडियो द दे गल करांगे एडुकेशन दे बारेच पकस्तान दे विच सिख्यादी कीस्तिती है ते साथे दर्शक आवी जनना चांगे के डेड़ा पारत दे पकस्तान दे रिष्टे ने उनननों असी नियर फ्यूचर दे विच नियर परेक दे विच किस तरह होर बेतर होर स्खावें बना सकते हैं तो सब तो पहला डेक्टर मुहम्मद असलम मैं थाड़े तो जनना चाहांगा तुसी वाइस चांसलर रो यूजियर स्टी ऑफ हेल्थ सेंसेज लहूर दे तो साथे दर्शकान दो तुसी एह जानकारी देओ के पकस्तान दे विच डिडी मेडिकल एडुकेशन है उधी की स्थिति है और पारत दे विच जो मेडिकल सिख्या है कि इना दोना दापस दे विच कोई समेल है कोई किना का अंतर है पकिस्तान च मेडिकल एजुकेशन जी बाशाला बहुत बेहतर जा रही है तकरीबन साथे को एक सो पंजी मेडिकल टेंडल कॉलेज ने इदे आप जाए उनिवस्टी एफ हल्थ साइंसेज जी डी के पंजाब दे सारे मेडिकल डेंडल नर्सिंग ते एलाइड हल्थ साइंसेज दे नाल डील कर देने एकसेप्ट किंग एड़ड मेडिकल युनिवस्टी ते असाड़े को ल तकरीबन एसी उनिवस्टी दे वेचे 42,000 स्टुडेंट्स जेड़े ने ओ इलम हासिल कर रहे ने और साड़े जाल कुछ तेहतर मेडिकल डेंडल नर्सिंग एलाइडल साइंसेज दे कॉलेज एफलियेटेड ने ए तक्रीबन ओई मॉडल है जड़ा एथ पंजाब है कि जड़ी मेडिकल दी उनिवस्टी है मोर और ल मुझे जवाल जवाब आ गया कि असी उनने देनाल किस तरह आपस इच कॉलाइबरेट कर सकने है तो इस कॉलाइबरेट है कर सकने है कि पहले रिकालते हैं कि स्टूडेंट्स एक्सचेंज प्रोग्राम कि चलो लंबे अर्से वास्ते ना सही कि थोड़े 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 ज़िए फिल्डेच मेडिकल साइंसे ज़िए नर्सेंग इच उननों इंट्रेस्ट है उत्यान उत्र ज़िए इच्छेंज भी हो सकता ज़िए कि टीचर भी एक अफ़ते वास्ते दो अफ़ते वास्ते एक कंडेंस्ट कोर्स तर टीचिंग प्रोग्राम रख से ताजाए त दोग्स गेच्छेट विच अनू एक्सटरनल एक्जैमिनर ओवर सी बलाने पेंदेने उननों थीसेस पेज़ने पेंदेने शनू रविव वास्ते तो है कौलटी ऐश्योरंस सान अपसिस पिज़ने पेंदेने तो ओ ते बहुत ही आसान काम है कि उनन दी सानापसिज एक्स्टरनल एक्जामिनशिप पास्ते उत्थ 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 बलाई जाए है खर्चेजी लगुए लाहॉर बिल खुसूस एक बड़ी एवे के खर्चेजी कोई नी लोकल हॉस्पिटेटलिटी दोनु मुलक देन फासला कुछ है नहीं, कोई एरलाइन दे टिकट नहीं लेनी होने, it is also very economically feasible, ते होर भी बड़े देखे जा सकते हैं, या ताड़े कोल कोई अच्छा हस्पताल है, साड़े डॉक्टराज और टेकनीक से किन, इत्वाल ना दे हस्पताल वास्ते कोई साड़े कोल टेकनीक या ते हो इस सारियां चीजां खलके खुदा दे, फैज दी खातर, within affordable price, बहुत खुबसूरती देनाल, एक collaborate हो सकती है, जी, तो मैं डिक्टर फैजल हसंद थाड़े को जानना चाहांगा, तो उसी वाइस सांचलर यूनिएस्टी फ एडूकेशन लहौर दे, लेकन थाड़े जानना खेतर है, तो मैं जानना चाहांगा, साथे दर्शक जानना चाननगे के पकस्तान दे विच जड़ी अंजिनिंग एडूकेशन हैंगी है, उदी की स्थिती हैंगी है, और जड़ा यूथ है, उदीच किनिक क्रेज है, साथे अगर असी देख दिया था, ये दी तैलीम दा मैयर काफी अच्छा जा रहा है, उदा एक सबूत देवे के साथे जड़े ग्रैजूएट मुल्क तो बार जान देने, काम करन लई या इवन पढ़न लई, उथे अच्छे अंजिनिरां देवेच और अच्छे तालेबलमाच शुमार हों देने, इंग्लेंड तो आड़ा स्वाल दा हिसासी के लड़कियां काफी सारीयां जा रही याने, बिलको सही बात है, जोदो मैं खुद पढ़दा सां, तो पूरी यूश्ट्री वे दो कुड़ियां पढ़ दिया सां, और हों तकरीबन एंजिनिंग यूश्ट्री जिथे मैं चाली साल पहले र एजूकेशिंग मेरे को सतर परसेंट लड़कियां ने असवल है, और फैकलिटी दे वच वी जिए जिए हैं, टीचर्स ने साड़े को ली सतर परसेंट कुड़ियां ने, जिए यूश्ट्य यूश्ट्य वे ए बनियादी तोर्ते एक टीचर एजूकेशिंदा एदारा है, ऐसी स्कूल टीचर और कॉलेजट टीचर परड़ूस करने हैं, और साड़ाजी जिए जिए बड़ी रीसेंट जिए यूश्टी है, दोज़ाज़ दोज़ज बनी है, पंजाब दे विच लेज भी सर्फ यूश्टी बनी हूई है, पंजाब दे वचे टीचर ट्रेनिंग का आपकिस्टनर एक अप्रमनाथश्टोर पुराना एक तुर्णच एक और यह पपुस्स कालजी है। बड़ा खुबसूरत दा अरकिटेक्ट्चर है तो असी किस तरह इस्तफादा हसल कर सकते हैं साड़े कॉंसेप्ट हाले एक्जिस्ट नहीं कर दा असी पहली वरी चीज सुनी है कि इतना दी चीज को कोर्स ने वेच भी पाई जा सकती है साड़े हाले कॉंसेप्ट नहीं कर दा सी दो तेन दन जो दो आगाल बात सुनांगे सारी कॉंफरेंस तो सर तुसी पंजाब टेक्निकल यूनिएस्टी दे सदेदे उपर तुसी आयों अंतर राश्ट्री कॉंफरेंस उथे चल दी पही है तो किस तरह था था थानू एक्स्प लोकां ची नजर आई है जिनों कि तरह रस्ते किसनों जानना दसीदा किसी पाकिस्तान चाहें जलेवाले बाग चेक फैमली मिली वह सानू एक बड़े खोश होए सानू भी एदन दी बड़ी फिलिंग होई है ते एक ते सानू जड़ी एथियान के एक है ना के जी यह कोई मुलक निया जिदे नाल साडे कदी कदी कुछ थोड़ी बहुत नराजगी भी हो जान दी उस मुलक जो एने ऐसी कोई फिलिंग नहीं होई सानू बड़ा अच्छा महुल मिले आ है पी टी उदे बचा के ते माशाला उनना ने सानू बहुत अच्छा खुशामत किता है जड़ी महबबत है लोगां जड़ा एक अट्रेक्शन है प्रेम है ओ लगातार है देखनू मिल्दा है गा ड़क्तर तहरानी मैं थाट तो जानना चाहांगा क्योंके तुसी उनिवर्स्टी उफ सिंदे नाल सबंदत हैगी हो जोड़े हूए हूए हूँ एक ता सिंदे at sama university, i belong to in university, which is one of the oldest universities in pakistan and its on the right bank of river Indus there we have about 26 thousand students studying in the university they are in a row, more than 47 percent is female ratio so that it self tells you about female education at higher level. If you look at the overall picture, the literacy rate of government is almost 37 to 40 percent, and obviously female ratio is less, but it is with certain initiatives taken by the government. Now, there are some problems that you can understand, customs and traditions, but now many people are happy because education, the number of schools opened, the number of teachers, so education is like a door step. First of all, a child was 10 miles away, and when the child was a child, the whole structure of that education has changed. Jaij sahab nai kaha ke baja hai 2K, aba ap ko more than 60-70 percent khawati nagar hati university. So, it is there. Lekan mein yeh nahi kahoongi ke we are very happy with the situation. We can do always more. Education as a jeez hai, jis mein jisdan amne keh diya, am happy hai, to osse din stop ho jai. To we need to do on our own level as educationist, and the government also has to do. To hum promote kar rahe hai, different education policies banai ja rahi hai. Jahanke you can have, balke kai jagah to hum aise hai, humare ase school ho mein jo hai, muft padai ho gai hai, muft lunge provide kiya jara hai, taakke unko welcome kiya jara hai. Aar female khas or pe. To the situation is not bad. Even in terms of faculty, humare haan kaafi, matab female ratio zahada hai. So that sort of tells you the story of how the education of women is taking place in Pakistan. Dr. Mohamad ashram, Thaddeval, mein vaapas anna ji, maith Thadde toh jana chaan ga. Ki tusi adhaan par dhaan di gal kar rahe sige. To utho di joh medical education hai, ki odhich, jadi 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 usse gal nun agge le chalde, jadi woman wali hai. Ki medical science de vich, medical education de vich, eh ratio jadi hai. यह तुसी कोई देख देओं अंतर देख देओं के ठीक है गा जिको जी, सेम पैटरन एथे जारहे है जी साड़े सारे मेडिकल कॉल जान दी अगर परसेंडेज कर दी जाये तो एट विल कम बेट्वीन सिक्टी तो 65 परसेंट गर्ल्स और 35 तो 40 परसेंट बॉइस सो जादा कुडिया ने चुके कंपिटिटिव एग्जैम्स ने गर्ल्स जनरली देवर्क हार्ट बॉर ते ओ दाखला ले सक दिया ने और चुके मेरिटोक्रेसी है अड्मिशन इन मेडिकल कॉलेजेज आफ पॉलिक सेक्टर यह सही है कि कुछ अर्सा आंदा जे लेडि़ीज दे उते नट इन आल जी सम अफ दे लेडि़ीज बिकॉस मेरिज फिर डिस्प्लेस्मेंट विदाहसमेंट बच्चें दे उते मदरूड अर्ली मदरूड ओ फेज़ा एजां दियाने लेडि़ीज जिए फॉड रोड कॉपल अफ यहर्स बीज़ बिए वो एक फेज़ फेज़ अफ लला अंदिये, बट अगेन मैनी अफ लेड़ीज रिवर्ट बैक, दो देर लेड लेड स्टार्टर, दे रिवर्ट बैक तो दे प्रोफेशन जो अपर इंदियनिये ने, बट 60-65% और विमन इन आर मेडिकल स्कूल्स इन पाकिस्तान. जी, डक्टर हसन मैं गल करनी चाहाँगा, साड़े एथे इंडियन एडुकेशन दे वीच अगर पंजाब दी गल कर लिये था, अक्सर जो सलेबस ने जाँ एडुकेशन पॉलिसीज ने, एदे उपर काफी डिसकुशन और किंतू परंतू होंदे ने, की पकिस्तान दे वीच जो सलेबस ने खास्त दूरते अगर हायर एडुकेशन दी ऐसी गल करिये, साड़े जो यूनियस्टिया ने वो अक्सर सलेबस चेंज कर दिया ने, नवे नवे एक्सपेरिमेंट कर दिया ने, तो उदर की इस्तिती है, ऐस पक्खो सैट्सफेक्शन है, स्टूटर्स दे वी टीचर फ्रकल्टी देवीट. तो फाले ना गल किती है, तो हैर एडुकेशन कमीशन इस्ता करदा है को हर किसे कोर्स दा, चाहे हो मेकैनिकल इंग यह या एडुकेशन है, ओदे वास्ते ओ, इस्ता करदा है कि एक बोर्ड बना देंदा है, ओजो साथ एक्सपर्स लाएके मुगतलिफ उन्चिया दे, एक बोर्ड बैठ दा है ओब काईदा पूरी अपनी रिक्मेंडेशन ज्रिया ने फर्मॉलेट कारदा है कि जिना आप मेकैनिकल एंजिनिंग दे जिड़े कोर्से होंगे पहले साल तो लेकर चौते साल तक बकाईदा नो थे क्रेड़े टावर्ज भी उनना दे सब्जेक्ट बनाया बनाया फार्मेट देता जाएगा और उननो फालो कर देने एक बहुत ममूली जिनी विच फ्रीडम भी होंदी है कि तुसी अपनी जिड़ी फैकल्टी दी अवैलिबिलिटी है कि तो आड़ो को लेकल लिबार्टी जिड़ी जिड़ी हो जरा कमजोर है या एक पर्ट जिड़ी आगी है उदना फर जिड़े ग्रेजूट प्रोडूस होंदेने मुख्लिफ इस्टियां चो उननो आपस दे कंपेर करना वी आसानों बैदे उननो मुलाजमत देन वाले लोग ने उनना दे वास्ते भी उनना दा कू स्टेंडर्ड इरावे का मुतायन हो गया है सदे पंजाब्दियां जो यूनिएस्टियां ने तीन चाफ हुने हुने फैसला होया के ना दा जो स्लेबर्स है बाकी जो शेड्यूल है सारे साल दा वह एक जैसा होईगा तो की उते भी इस तरह कोई उते सना सरफ पंजाब्दे हवाले ना ले तो पूरे हार एजुकेशन चीज ज़ी तो आड़े इंडिया चुंदी होनी है कि किसे भी फील्ड देडी एजुकेशन है उन फर हार एजुकेशन कमिशन ने कुछ एदारे नो जवें इंजिनिंग कौंसल है या जवें नैक्टी है नेशनल कौंसल फॉर एक्रेटेशन आफ टीचर एजुकेशन एदा तक पूरे उतर देने जदो उस लेवल ते पूरे उतर दे होन ते फिर उस प्रोग्रेम नो किया जानदा है कि जी तो आड़ा प्रोग्राम होन एक्रेडिट करता है दूसी ज़ी गाला हो क्रेडिटेशन वी जडिया हो कोई फॉर आल टाइमस टू कम नहीं होंदी उना नो उनो कम जोरी है की कर Computer को करते हैं कं दो साल और तीन साल दे बाद दोबारा वनो आके वीजट करके एक्रेडिट कर देरें तो उना दे बनाय होई है चीजी दे कोर्सिस उना दियां बनाया हो जैंसी दियां या टीमा दियां अपने एक रिडिटेशन इदनल में आरनू बेतर रखन दा किता जाना एक चीज बाहर रफरी में कहना जामागा है क्योंकि मैं खुद टीचर रहा है जिनना दे मर्जी सिस्टम नाय जान एक जी इंडिविजिल टीचर दी आपनी एक डिवर्शिन हों दी आना उदा कोई मुकाबला नहीं एक टीचर जनों क्लास दे जान दे और अपना दर्वादा मगनों बंद करन दे तर सामने चाली पंजा बचे बैठेने और तुसरा नों पढ़ा रहे हो और एक जिडिया और गुफ्तगु जारी है जो मेरे जैन ची गलना नहीं हो में उनना दे जैन पाउन दी कोशिश कर रहे हैं और एक आर्टिस्ट देता है और दो ते एक करना पहन दा है ओ जिसले तुसी जों क्लास चो बार निकल दोना तो कदी-कदी फिर मगरों वाद हों दिया यार आज मज़ा आ गया है तो तो फिर लुटफ आजन दा है ओ जरी चीज़ है ना जी ओ एक इन्डूचिल टीचर दा काम लागा है तुसी बढ़िया बना लाँगे तुसी बढ़िया बना लोगे बड़ी अक्रेटे और टीचर बनकर तुसी बढ़िया जिम्मदारी कुबूल किती होई है क्या उन्हों तुसी अच्छे तरीकना पूरा कर देओ यह एक हुमन वैल्यूद आस्पेक्ट आपनी जिम्मदारी नू मासूस करना तुसी सर बिलकुल दुरूस्त फर्माया ड़क्टर तहरानी मैं ज यह उन्हों थैवर और इसकर वह बाहत है तरन कर दो हम सिधा गोर्डें टेंपल गाए कि मामत्हर तेका है और वहां का समा था उसको देखे तो मुझे लग रह था कि नुछिभे वहीं से होती हमेन वैलियूस बहुता कि उन्षी का कॉंसेट चुरू वहीं से होता है और It is called International University of Peace and Sufism, which also teaches concepts of human values. So, I look forward to it in the sense that we are going to learn new things. And I am very honoured that we have been treated very nicely, very comfortably and very welcoming. The most excellent thing is that welcoming. And the Vice Chancellor says, आज दुपेर को भी लांज पी बात हो रही थी, आपने एक सावाल पुछा था के, how best to get together the two countries, and I think the best way forward is to bring some kind of training programs, जिन के बारे में आज वाईशांसे से जिकर वा था, मेरे वाईशांसे तर यहा आए में, पारत, पकस्तान, असी सारे चन्नेया के रिष्टे अच्छे बना, महाल सखावा होवे, इदली की की करंदी लोड है? जिकर जी, सब तो पहले, ते flexibility, openness, और जो education, human values, और through education, through people, उते आले ते रहेंगे, जो भी होना रहेगा या नहीं होना रहेगा, बट जेड़े लोगानो है, through health systems, through education systems, through cultural systems, मुक्तलिफ, multi-facet approaches, देखनिया चाही दियाने, और ओदेच सानो ज्यादर तो ज्यादर कोलिबरेशन चाही दिया, चुक्के जड़ी पाकिस्तान partition देबाद, पाकिस्तान पैदा हुई या इंडिया वेच पैदा हुई, वो इस चीज़ दा इदराक नहीं कर सक दी, के जी, ओ लोग किस तरह ने, या उनना दा, बूदो वाश, कल्चर किस तरह दा है, जो दो मिल देने, तदो ही आई समेट हों दिये, जो झाले, जो पाकिस्तान देन, जो आई समेट जाई है, जो भूदो किस तरह रहाज किस तरह है, गुद भू दिये प्यारितस प्ट्रूदों सेचूप्ट्रों आई कर्देए, या साडे इसे अधार काम भीकेशन के रहाज जाएगा, जो लोग मिल जांगे, ट्रॉस दू आपो जाएगा, the top leadership they will be bent down to listen to them.